Hello everyone, you are watching FitFood Flavours और मैं हूं डाइटिशियन Manju malik. तो आज आपके लिए Monsoon Detox Tea की रेसिपी लेकर आई हूँ फॉर वेट लॉस। ये टी बहुत ही इफ़ेक्टिव है for detoxification and for boosting your metabolism. ये आपकी इम्यून सिस्टम को भी सपोर्ट करेगी। सो डिटॉक्सिफिकेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वाइटल है हमारी body के लिए to eliminate and kill the toxins. हमारी body का एक नेचुरल डिटॉक्सिफिकेशन प्रोसेस होता है, वो हमारी टोटल wellbeing के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये टी जो है ये उस प्रोसेस को, उस सिस्टम को सपोर्ट करेगी एंड इन दैट प्रोसेस ये आपको वेट लॉस में भी हेल्प करेगी। आपका मेटाबॉलिज्म जो होता है वो रेनी सीजन में ड्रॉप हो जाता है। ऐसे में you need some support, some spices, some important herbs जो उसको भी सपोर्ट करे, यानी आपकी मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करके कैलोरी बर्न करने में हेल्प करे। तो आप इस वार्म टी को एंजॉय कीजिए। You can have this post lunch, अपनी मील के बाद आप इसे ले सकते हैं। ये ना सिर्फ एंटीऑक्सीडेंट्स की वजह से आपकी body को डिटॉक्स करने में हेल्प करेगी, बल्कि इसके अंदर एंटीवायरल, anti-fungal और anti-bacterial प्रॉपर्टीज़ भी हैं। ये टी टेस्टी भी है, आपको इन्फेक्शन से दूर रखेगी, आपकी body को क्लिनस करने में और आपके माइंड को रिफ्रेश करने में हेल्प करेगी। बेनिफिट्स की बात करूँ तो आपके डाइजेस्टिव हेल्थ के लिए, body को क्लिनस एंड डिटॉक्स करने के लिए, इनफैक्ट मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम्स जो होती हैं या फिर पेन जो होता है पीएमएस का, उसे भी रिड्यूस करने में हेल्प करेगी ये टी। आपके कोलेस्ट्रॉल के लेवल को इम्प्रूव करने के लिए, आपकी बोन की हेल्थ के लिए, शुगर लेवल को मेंटेन करने के लिए, आपकी गट की हेल्थ के लिए, मेटाबॉलिज्म को इंक्रीज करने के लिए और वेट लॉस के लिए बहुत ही अच्छी टी है ये। इस टी को बनाने के लिए जो चीज़ें हमें चाहिए वो है अजवाइन वन फोर्थ टी स्पून, टर्मरिक मैंने ली है हल्दी, छोटा सा टुकड़ा हम लेंगे। आप ऑर्गेनिक सूखी हुई हल्दी या पाउडर भी ले सकते हैं। अजवाइन और टर्मरिक दोनों ही अगर हम आयुर्वेद में बात करें तो उनका टेस्ट जो होता है वो बिटर होता है और बरसात में हमेशा सजेस्ट किया जाता है कि आप बिटर हर्ब्स एंड स्पाइसेस को, इनफैक्ट बिटर वेजिटेबल्स को भी अपनी डाइट के अंदर इंक्लूड करें, आपके ब्लड को प्योरीफाई करने के लिए, इन्फ्लेमेशन को आपकी body से दूर रखने के लिए, उसे रिड्यूस करने के लिए और आपके मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करने के लिए ये बिटर यानी कड़वी चीज़ें अच्छी होती हैं। अजवाइन आपके डाइजेशन के लिए, इसे आपके डाइजेशन को इम्प्रूव करने के लिए रामबाण कहा जाता है। तो अजवाइन यानी कैरम सीड्स जो होते हैं वो अपनी डाइट में आप ज़रूर शामिल करें अगर आपको खाने के बाद एसिडिटी या फिर आपको खाने के बाद भारीपन महसूस होता है। फेनल सीड्स भी डाइजेशन के लिए अच्छे हैं, उनके अंदर लैक्सेटिव प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं। मैंने यहाँ पे नटमेग यानी जायफल लिया है। अगर आपके पास नहीं है तो आप सिनेमन भी ले सकते हैं, एक पिंच। काली मिर्च ली है पिंच। ना काली मिर्च जो होती है उसका कॉम्बिनेशन हल्दी के साथ बहुत ज़रूरी होता है।
अगर आप काली मिर्च को यूज़ नहीं करेंगे हल्दी के साथ तो उसका अब्जॉर्प्शन आपकी बॉडी में अच्छा नहीं होगा, जो उसे काम करना चाहिए वो ठीक से नहीं करेगी। जब हम हल्दी के साथ काली मिर्च ऐड कर देते हैं तो हल्दी का अब्जॉर्प्शन जो होता है, यानी कर्क्यूमाइन जो उसके अंदर सब्सटेंस होता है, उसका अब्जॉर्प्शन 2000% तक बढ़ जाता है। सो एक मैजिक फॉर्मूला है, जब भी आप दूध के अंदर भी हल्दी डालें, पिंच, बस एक चुटकी भर आप उसके अंदर काली मिर्च ज़रूर डालें। जैगरी पाउडर मैंने लिया है इसे मीठा करने के लिए, क्योंकि अजवाइन और टर्मरिक दोनों का ही बड़ा शार्प टेस्ट होता है, तो इसे मेलो डाउन करने के लिए, साथ ही ये आपके ट्रैक्ट को, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को भी खोलने में हेल्प करेगा। पानी मैंने लिया है एक कप, आप थोड़ा ज़्यादा लें क्योंकि कई बार थोड़ा सा बर्न भी हो जाता है वाटर। बनाना बहुत ही आसान है। सबसे पहले मैंने पैन में पानी ऐड कर दिया है और उसे मैंने चढ़ा दिया है गर्म करने के लिए। इसी बीच मैंने मोटर पेस्टल लिया है और उसके अंदर सारे इंग्रेडिएंट्स को मैं रफली क्रश कर रही हूँ एक्सेप्ट जैगरी पाउडर। तो सबका एक रफली हमें मिक्सचर बनाना है, पूरी तरह इसे पीसना नहीं है। जब पानी में एक बॉईल आने लग जाएगा तब हम अपना ये मिक्सचर उसके अंदर ऐड कर देंगे। फिर उसके बाद मैंने जैगरी पाउडर भी ऐड कर दिया है, उसे स्टर कर लेंगे हम। हमें सिर्फ इसको 35 से 45, ज़्यादा से ज़्यादा एक मिनट तक ही सिमर करना है, यानी धीमी आंच पे पकाना है। हमें इसे ज़्यादा देर काढ़ना नहीं है। काढ़ा जो होता है उसकी तासीर बहुत गर्म होती है, उसे हम चार से पाँच मिनट तक काटते हैं जब पानी को हम उबालते हैं। लेकिन यहाँ पे हमें सिर्फ चाहिए कि सारे इंग्रेडिएंट्स इन्फ्यूज़ हो जाएं और उनका फ्लेवर्स आ जाए, वो डिस्ट्रॉय ना हो ज़्यादा उबल कर। पैन को मैंने कवर कर दिया है लिड से और तीन से चार मिनट हम इसे गर्म पानी में ही छोड़ देंगे सारे इंग्रेडिएंट्स को और अच्छी तरह इन्फ्यूज़ होने के लिए और अच्छी तरह इस टी को ब्रू होने के लिए। तो हमारी हेल्दी, रिफ्रेशिंग एंड बहुत ही डिलीशियस टी भी बनकर तैयार हो गई है। अगर मैं न्यूट्रिशन की बात करूं तो अजवाइन के अंदर anti fungal, anti inflammatory properties होती हैं, anti-bacterial प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं। ये आपके गैस्ट्रिक जूसेस के फ्लो को इंक्रीज़ करता है, एसिडिटी को क्योर करता है। अगर आपको ब्लोटिंग की प्रॉब्लम है, इसके अंदर vitamin B one, B three और सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, आयरन और पोटेशियम जैसे मिनरल्स भी होते हैं। सौंफ की अगर मैं बात करूं तो उसके अंदर भी बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं। It's a great it's a great source of vitamin C. इसके अंदर मैग्नीज होता है, इसके अंदर एंजाइम्स होते हैं जो आपके डाइजेशन को ट्रिगर करते हैं, आपके मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करते हैं। हल्दी हर तरह से आपके लिए बेनिफिशियल होती है। डायरेक्टली अगर आप उससे फेस पे अप्लाई करेंगे तो वहाँ उसके बेनिफिट होंगे। अंदर जाके सबसे बड़ा जो इसका बेनिफिट होता है एंटी इन्फ्लेमेटरी, लोगों की जो बॉडी में सूजन हो जाती है जोड़ों में या कहीं और बॉडी पार्ट में, मसल्स में, उसके लिए कच्ची हल्दी बहुत ही अच्छी है। नटमेग जो होता है toxins को रिमूव करने में हेल्प करता है, मेटाबॉलिज्म को और साथ ही एपेटाइट को सरप्रेस करता है। काली मिर्च की बात करूं तो वो भी बेनिफिट से भरपूर है। विटामिन ए, ई, के होता है, riboflavin, thiamine, niacin, sodium, potassium, folate सब होता है उसके अंदर। और jaggery it purifies your blood, आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को क्लीन करने में, लंग्स को क्लीन करने में हेल्प करता है। सो, इतनी बेनिफिशियल टी है। लेकिन हाँ, I would suggest कि तीन हफ्ते इसे यूज़ करने के बाद आप ब्रेक दें एंड then एक हफ्ते से दस दिन के ब्रेक के बाद आप इसे दोबारा शुरू कर सकते हैं। ये टी अगर आप जैगरी ना ऐड करें तो आप अपनी रात को भी कंज्यूम कर सकते हैं फास्टिंग विंडो में, लेकिन इसे आप खाली पेट मॉर्निंग में कंज्यूम ना करें। कई लोगों को इससे एसिडिटी और बढ़ जाती है, तो वो आप ध्यान रखें। बाकी आप इसे मील के बाद कभी भी कंज्यूम कर सकते हैं। So do try this refreshing, healthy and protective tea. Monsoon के सीज़न में, रेनी सीज़न में इसे आप ज़रूर ट्राई करें। I hope you enjoyed watching today's video. Do share this video with your friends and family member. अगर आप इसे ट्राई करते हैं तो अपना फीडबैक और रेसिपी की पिक्चर्स मेरे साथ इंस्टाग्राम पे शेयर करना ना भूलें। That is food fitness and fun. Thanks for watching. Stay healthy, stay fit, stay active, stay safe, and I'll be back very soon with another healthy, interesting, quick recipe. Until next time, bye bye.